Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज आप लोगों के साथ मैं श्री कृष्ण जी का एक माला बनाने वाली हूँ। तो इसके लिए हमने देखिए इस तरह के कुछ वाइट लेस ले लिए हैं और कुछ इस तरह की हमने मोतियाँ ले ली है। ये रेड कलर की मोतियाँ हैं, देखिए रेड कलर की मोतियाँ हैं ये। तो चलिए हम माला बनाना अब शुरू करते हैं। एक बार वीडियो देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब एवं वीडियो को लाइक ज़रूर करें और बताएँ कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चालू करते हैं। पहले हम पहले हम चार सुइयाँ लेते हैं और चारों सुई में तो देखिए दोस्त, ये फ्रेंड्स आराम से मार्केट में मिल जाती है। ये माला गुथने वाली सुई है, देख रहे हैं, ये माला गुथने वाली सुई है, हर साइज़ की आती है और इसी तरह का एक धागा ये मार्केट में मिलता है। तो ये नायलॉन का धागा होता है, ये धागा भी आपको किसी भी शॉप पर आराम से मिल सकता है। तो चार सुइयाँ में धागा लगा कर चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने चार सुइयाँ ले लिया, चारों सुइयों में ये धागा हमने डाल दिया है। अब चलिए हम इस रिबन को थोड़ा सा यहाँ पर, ज़्यादा नहीं, क्योंकि जैसा कि पिछले वीडियो में हमने कृष्ण जी का एक वाइट रंग का नेट का लहंगा बनाया था, ऊपर का चोली बनाया था और मुकुट बनाया था, उसके साथ का ही माला हम बना रहे हैं। तो ये हम ज़्यादा बड़ा नहीं, हम थोड़ा सा इस लेस को काटेंगे। और काटने के बाद देखिए इसको हम यहाँ से ऐसे फोल्ड करते हैं। देखिए इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, इसको ऐसे ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे फोल्ड करके इसमें पहले हम सुइयाँ को वन बाई वन करके गांठ लगा लिए हैं। हम इसको ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे नत्थी। देखिए यहाँ पर हम गांठ लगा लेते हैं नोट। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने लेस लगा लिया है नीचे में। देखिए ये इसके बाद वाइट मोती हमने डाल दिया है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि जो चार सुइयाँ हैं, ये चारों सुइयाँ को दो हिस्सों में बांट देना है। अगर वहाँ से ना हो पाए तो यहाँ से भी हम कर सकते हैं। इसको दो हिस्सों में बांट के दो लरी इधर चली जाएगी, दो लरी इधर चली जाएगी। इसी में हम फिर आगे बढ़ा करके इसको बनाते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको। देखिए फ्रेंड्स, इसको हमें ऐसे बनाना है जैसे कि ये मोतिया ले लिया हमने, ये सुई है, देखिए ये अलग अलग सुई है, दो लाइन इधर जाएगा, दो लाइन इधर जाएगा, जैसा कि हमने पहले बताया आपको। इसमें ये मोती हमें डाल देना है, इसमें इसको ऐसे डाल देंगे, देखिए इसको ऐसे डाल देना है हमें। फिर इसी सुई में इसको भी हमें डालना है, इसी सुई में देखिए इसको भी हमें डालना है।
देखिए इसको हमने डाल दिया। ऐसे ही देखिए तीन तीन की तीन तीन ही मोती हमें डालना है। ऐसे ही साइड एक बार और हम आपको डाल के दिखा देते हैं, ये बना के मोती में धागा डाल रहे हैं हम। देखिए इसको एक बार हमने देखिए जैसे ये दो सुइयाँ हैं हमने अलग अलग कर दिया। एक बार इस सुइया में ये मोती डाल दिया, फिर इसी सुई में इस मोती को डालना है हमें। मोत सॉरी मोती में इस सुई को फिर से एक बार हम डालेंगे। तो देखिए ये हमारी लरी बन गई, तीन तीन की मोतियाँ बनते जा रही है दोनों साइड की। देखिए इधर भी तीन बन गया, इधर भी तीन बन गया बन गया। अब इसके साथ हम देखिए अब आगे बनाते हैं कि कैसे बनेगा। तो चलिए कुछ दूसरा चीज़ बनाते हैं, इसमें लगाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जैसा कि हमने लहंगा में लगाया था और ये वाला कैप हमने बनाया था, उसमें भी ये स्टोन लगाया था, वही वाला स्टोन इसमें भी हम लगाते हैं। तो इस बार चारों सुइया को हमें एक साथ इसमें लगाना है। देखिए चारों सुई को हम इसमें लगाते हैं। देखिए ये दो सुइयाँ आ गई, और फिर ये दो सुइयाँ हैं, इसी साइड से हम इसको लगा लेते हैं इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस लेस को अब इसके आगे हम लगाएंगे। अब इसको अपने इच्छा के अनुसार जितना लंबाई आप चाहेंगे इसका माले का कर सकते हैं। तो इसको भी उसी की तरह हमें ऐसे करके पहले फोल्ड करना है। इस किनारे को अगर हम चाहेंगे तो लाइटर से किसी चीज़ से हम इसको किनारे को बंद कर लेंगे, और नहीं तो इसको यहाँ से ऐसे बंद करने के बाद भी इसको हम ऐसे कर सकते हैं। ऐसे ऐसे करके इसको जहाँ तक मर्जी हम करने के बाद में सुई में इसको नथी कर लेंगे। देखिए ऐसे ऐसे इसको हम करते जाएंगे। तो चलिए इसमें इसको ऐसे हम करके लगाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको हमने ऐसे फोल्ड कर करके आ गोल गोल भी घुमा लिया है इसको हमने। गोल गोल भी घुमाने से इसका शेप सही आता है फ्रेंड्स। तो देखिए ये अपने मर्जी की बात है, आप भी घुमा के ऐसे बना सकते हैं। ये देखिए इसके बाद इसका लंबाई जो है हम इसको जितना ही ऐसे हम फैलाएंगे उतना ही बड़ा आते जाएगा। अब इसके आगे बनाने का बनाने की बात है। अब चलिए इसके आगे भी हम इसको पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। ऐसे ही देखिए जैसे कि हम बता रहे, देखिए ये यहाँ पर इसको ऐसे घुमा लेंगे, इसको इस शेप में भी घुमा लेना है, इसको इस शेप में भी घुमा लेना है। हर शेप में इसको घुमा सकते हैं, इसको ऐसे भी फोल्ड कर सकते हैं, ऐसे ऐसे कर सकते हैं हम इसको फोल्ड। दिख रहा है फ्रेंड्स आपको? देखिए फ्रेंड्स, अगर आपसे ऐसे नहीं हो पा रहा है तो जैसे ये इस किनारे से लेकर के देखिए दो सुइयाँ हमारी दिख रही है आपको, दो सुई हमने लिया है। इस किनारे से इस किनारे ऐसे कर करके भी इसको आप एक साथ दोनों सुइयाँ को इस लेस के किनारे किनारे से भी आप करते जाएंगे तो अपने आप आपका फोल्ड होते जाएगा फ्रेंड्स। देखिए ऐसे देखिए इसका फोल्ड होते जा रहा है, देखिए ऐसे इसका फोल्ड होते जा रहा है। ये आपका सेप भी आते जाएगा फ्लावर का।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों तरफ़ का हमारा तैयार है। देखिए इस दोनों, इस साइड का भी हमने तैयार कर लिया। अब देखिए आपको इसको तो हमने फोल्ड कर करके इसमें नत्थी कर लिया है, लेकिन अगर आप अपने मर्ज़ी से चाहेंगे इसको तो ऐसे ऐसे इसका फोल्ड घुमा भी सकते हैं, आगे पीछे भी हो जाएगा। ये नहीं एक साइड नहीं नहीं होना ज़रूरी है, इसको ऐसे ऐसे कर देंगे तो ये अपना घूम भी सकता है। तो ज़ीरो साइज़ के कान्हा जी के लिए हम बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो उनके लंबाई के हिसाब से ये हमारा माला तो वैसे तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसको हम यहाँ से बंद करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद ये हम वाइट वाला मोती है, दोनों सुई एक ही मोती में लगा लेंगे, वन बाई वन करके। देखिए ऐसे हम निकाल लेंगे इसको। इसके बाद फिर इसमें यही मोती लगा लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारा इसका जो ये साइज़ है यहीं तक सीमित रहे, नहीं तो खुला अगर छोड़ देते हैं तो आगे पीछे तक इसका बढ़ते रहेगा। इसीलिए इसको एक ही सुई में हमको लगा लेना है। देखिए हमने इसको निकाल लिया है। ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि इसका धागा इसमें फंसे नहीं किसी में भी। ये धागा नहीं, अगर सुई को हम ठीक से रखेंगे तो धागा फंसते रहेंगे। इसके बाद ये लाल मोतियाँ हैं, लाल मोतिया से इसी तरह रेड वाइट रेड वाइट करके थोड़ा सा आगे तक हम बनाएँगे दोनों साइड। तो चलिए इसको हम पूरा करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने मोतियाँ लगा ली है यहाँ तक। इसके बाद ये जो हमारा धागा बच रहा है इसको हम यहाँ से कट कर लेते हैं। देखिए हमने इसको कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा माला बन के रेडी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा और सुंदर छोटा सा माला बन बन गया है। ये ज़ीरो साइज़ के भगवान जी के लिए हमने बनाया है। ऐसा ही एक और माला हमने पहले से बनाया था, देखिए वही रिबन का है, वही वाला। देखिए अपने डेकोरेट करने के ऊपर है, जैसे मोती ले सकते हैं वैसे बना सकते हैं। पर इसमें का हमने सेट बनाया था उनके लिए, मैं डाल के भी आपको दिखा रही हूँ। तो चलिए मैं कृष्ण भगवान को थोड़ा सा कष्ट दे रही हूँ, पहना रही हूँ उनको। तो फ्रेंड्स देखिए हमने इनको ये माला पहना के तैयार कर दिया है। ये कपड़ा जो हमने पहनाया बनाया था नेट का वाइट कलर का, ये हमने पिछले वीडियो में डाल दिया है। और ये देखिए जो कि दिख रहा है चोली हमने भी बनाया था और इसके साथ का मुकुट बनाया था। तो उसी के साथ का किसी ने बोला कि मेरे को माला भी बना देना और दिखाना कि कैसे माला बनेगा, तो हमने माला बनाया। फ्रेंड्स सब कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारा ये वीडियो और माला ड्रेस कृष्ण जी का कैसा लगा। राधे राधे।